जिनको नयन, दुर लब बड़े हैं ये पावन चरन जीवर ने आ रहे हैं जिनको नयन, दुर लब बड़े हैं ये पावन चरन भकतों के दिल में बसे आप हो, रहती दिलों में ये जो धरकन वेत्या गुरवर तुमको नमन, जीवर ने आ रहे हैं जिनको नयन, दुर लब बड़े हैं ये पावन चरन सागर के जैसी है गंभी रिता, परवर्त के जैसे अचर आप हो ठंडी हवाओं से सीटल भी हो, बगिया से खुश्बू लिये आप हो जुकते जहां पर ये धरती गगन दुर लब बड़े हैं ये पावन चरन पिछी बना लो मुझे आपकी दिन रात चरनों मैं बैठा रहूं या तो कमंडल कजल ही सही हर रोज चरनों को दोता रहूं रस्ता बुहारे जिनका पवन रस्ता बुहारे जिनका पवन दुर लब बड़े हैं ये पावन चरन संगीत तुम हो तुमी सार हो सुरताल तुम तुम ही आवास हो सुरताल तुम तुम ही आवास हो जोकते जहां पर धर्ती गगन दुर लब बड़े हैं ये पावन चरन दुर लब बड़े हैं ये पावन चरन भीपतिया तुम के पास आए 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 अए विद्या सांगरमार आज आए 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 विद्यास आज बुली संथ शिरो मणिया चार गुरुद्य सागर्जी महा मुनि राज की समस्त मुनि संग की नमोस्तु गरुबर नमोस्तु पावन वर्षा योग पावन वर्षा योग दो हजार तेईस यदि आप चाहते हैं कि इस पावन वर्षा योग का कलस आपके घर तक रिद्धी सिद्धी से समाहित जो कलस होता है आपके घर तक पहुँचे तो पावन वर्षा योग कलस जिसकी निछावरासी एक सो आट कलस चंदप्रवभगवान कलस जिसकी निचावरासी इंकावन कलस आचारशी शांती सागर कलस जिसकी निचावरासी किस कलस आचारशी ग्यान सागर जी कलस जिसकी निचावरासी ग्यारा कलस आचारशी विद्य सागर जी कलस जिसकी निचावरासी पांच कलस और चातुर मास, चंदगिरी चातुर मास कलस जिसके निशावरासी दो लाक एक हजार रुपे हैं यदि इन कल्सों में से आप सौभा के प्राप्त करना चाहते हैं कि कलस एक चंदगिरी का 46 गड़का आचार शिविद्या सागर्जी महराज के चातुर मास का एक आपके घर तक पहुँचे तो आप अपना मन मानस बना कर अपनी स्विकृति प्रदान कर सकते हैं यथा विवस्था नुसार हम आपके नामों को सब्समाना मतित करेंगे आप भी सौभा किसाली होंगे आचारवगुन के ससंग स्री चरणों में श्री फिलर फित कर दिन हम आएंगे हमारी घोशना कर देना आपने आचार शी ग्यान सागर कलस के लिए ग्यारा लाख रुपे की शिक्रती दी है स्री रतनलाल जी संजे कुमार जी बढ़ जाते हैं और आपने उक्तरासी नगद चंदगरी तीर शेत के खाते में जमा करा कर रसीत प्राप्त कर दन की अनुमोद नहोना चाहिए आप आएं चार्वyan के ससंग श्री चर्णों में शीफलर पित कर आशिरवात करने का सौभाः पराप्त करें और अचार्वगूं के करकंलों में प्रथम सास पदान करने का भी सौभाः प्राप्त करें जनम दुख मेट दो मरने दुख मेट दो जनवानी जग मैया जनम दुख मेट दो झिने वाय जग मंईया जनम दुख मेट दो फिरम्चाणी मनिशा दिदी दीकस्तूर चंजैन मीत माही जबेरा दमः आप ने भी छातिष्प धान करने का सौभाग पराप प्राफ किया है आपने मंदर निरमान के लिए उन्हों के शुक्रिदि दी अपने जन्र दिन पर सास प्रदान करने का सौभाग अनमोद ना करना चाहिए करने का सौभाग प्राफ्त करें विनए रीना सीमा रॉना कमल जी नकुल जी मदन गंज किसंगर आपने भी मंदर निर्मार में इंक वान हजार के मात्यम से सास्प्रदान करने का स्वभाग प्राफ्त किया है जिनवाने जग मैंया जनम दुख मेट दो जिनवाने जग मैंया जनम दुख मेट दो जिन्वाने जग मैं आजनम दुख में दूख जिनका क्रम आता है वे ही जाएं और सिग्रिता से दिवान चंजी जैन, रिशब जी जैन, किष्णा नगर दिल्ली आपने भी इंकावन हजार के मात्या में से सास प्रदान करने का स्वभाग प्राप्त किया धन प्रकाश जी, सुधाकर जी, सपरिवार, धामपुर, विजनवर, उतरप्रदेश, आपने भी इंकावन हजार के मात्या में से सास प्रदान करने का स्वभाग प्राप्त किया आप सीक्रिता से जिनके नाम की घोशना है वे जाते जाएं इस स्वभाग प्राप्त करते जाएं स्रीमान, प्रकाश जी, रितु जी, पंडित, अमरित, लाल जी, जैन, वारानसी से हैं आपने मंदिर निर्मान के लिए सोने की अंगुठी मंदिर निर्मान मेंदान में दी है आप भी आएं अचारवगन के ससंक सी चड़ों में स्रीफल अर्पित कर आशिर्वाग प्राप्त करने का स्वभाग प्राप्त करें अरविंद कुमार जी आशिश कुमार जी गुना से हैं आपने 11,000 के मादम से स्रीफल का स्वभाग प्राप्त किया है आप आते जाएं अपना स्वभाग प्राप्त करते चलें मुन्ना लाल जी आगरा वाले आपने श्रीफल भेंट करने का सवाख राप्त किया है नीचे से करना है श्रीफल भेंट, नीचे से उपर नहीं अब किसी को उपर नहीं जाने देना, नीचे से श्रीफल यहाँ श्रीफल यहाँ नीचे से भेंट करें श्रीमती रोहन जैन जग्दलपुर शाज़तान इंगावने जाएं लिखवा के बेज़ो श्वी मत्ती सुनिता जी जैन बिलासपुर एक चंद सिला सभी लोग अपने इस्थान पर बैठते जाएं हां एक तुम भजन की प्रस्तुत तुम इधर उधर ध्यान मत को भजन की प्रस्तुत अब नाम बोलो रियांस और राइसा कहां से दूर्ग से रियांस और राइसा है अपने गुलक की राशी यहां पर में दे रहें इतालियां बजा करना अपने इस्थान पर बैठते चलें 31 कि क्या बोला है सुनो तुम एक्टिस कि कि सभी लोग अपने इस्थान पर बैठते जाएं मेरे सिर पर रखदों बाबा मेरे सिर पर रखदों गुर्व यां मॉबाइल बंद रखें सभी से ने बेदाने स्री निर्मल चंजी ज्हांजरी दीमापूर आपने आचार शांती साकर कलस के लिए 21 लाग रुपे की स्विक्रिटी दी तावन वर्षायोग चातरमाद अनुमोदना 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 बारंबार मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है करते हो तुम गुरुवें करते हैं और आवाज कम रखो यह बेज बढ़ा के मत चेंज किया करो जैसे बस राजेश जैन रोहन जैन आरार कंपनी जगदलपुर सभी लोग अपने इस्थांतर बैठ जाए जितने लोग खड़े हैं और सभी से निवेदन हैं मॉबाइल प्रतिबंदित है जिनके हाथ में आप अपने इस्थान पर रहें आप इतने लोग क्यों खड़े हैं सभी लोग अपने इस्थान पर बैठ जाएं जिनके नाम थे अब नीचे से बाड मेर से सीसम का कार करने के लिए बेदी निर्मार के लिए देवी सिंग साय जी आए हैं आप भी आएं गौरो जी नागपुर आप भी स्रीफल मेंट करें रितेश जी दिल्ली आप भी स्रीफल मेंट करें अब आचार भगवन की पूजन का सोभाग हम सभी को प्राप्त होने जा रहा है आप सभी से निवेदन अपना इस्थान करान कर लें और आज के स्रावक सेस्थी के रूप में स्री निर्मल जी जांजरी एम रतनलाल जी बढ़ जात्या कुनकुरी आप दोनों से निवेदन है सामने आ जाएं अस्रावक सेश्टी बनकर पूजन करने का सौभाग आप सभी को प्राप्त होता है हम सभी सामोई पूजन करेंगे जितने लोग खड़े हैं सभी बेढ़ जाएं और सभी सेख निवेदन है चंदगिरी तीर से ट्रस अगम का वह सुधाकल जो बिखराते हैं गली गली जिनके दर्शन को पा करके खिलती मुर जाएं रिदैकली ओम रिम सी एक सुआट आचार विद्यासागर बनिंद्र अत्र आउतर आउतर संभो सट आवानन जै हो जै हो जै हो में पढ़कर मैंने अपने को भरमाया इस राग देश की वैतरनी से अब तक पार नहीं पाया तब विद्या सिंदुक जलकण से भव कालुष दोने आया हो आना जाना मिट जाए मिरा यह बंध काटने आया हो ओम रिमसी एक सो आट आचार विद्या सागर्मन इन्दराये जड कोना मैंने जड समझा नहीं अक्षैनिद को पहचाना अपने तोके वल सपने थे भ्रम और जगत का भटकाना चरिणों में अर्पित अक्षत है अक्षय पद मुझे को मिल जावे तब ज्यान अरुण की किरिनों से यह रिदय कमल भी खिल जावे इन विशय भोग की मदिरा पी मैं बना सदा से मतवाला त्रिशिणा को थ्रिप्त करे जितनी उतनगा अब और अधिक ना भटक सको यह अंतर बोध जगाओंगा मोहांद कार से व्याकुल होन जिको नहीं मैंने पहचाना मैं राग देश में लिप्त रहा इस हाथ रावस पचताना यह दीप समर्थत है गुर्वर मेरा तमदूर भगा देना तुम ग्यान दीप की बाती से मम अंतर दीप जलाते ना इन अशुब कर्म ने घेरा है मैंने अब तक यह माना था बस पाप कर्म तजपुन्य कर्म को चाह रहा अपना ना था चुब अशुब कर्म सबरी पुदल है मैं इन्हें जलाने आया हूँ इसलिए आपके चरणों आधे और साधक का अंतर मैंने आज मिटा डाला मैं चितना नंद में लीन रहू पूजा का यह फल पाना है पाना था जिसके द्वारा वा मिल बैथा मुझे तिकाना है जग के वैभब को हरो यह अर्ग भेटने आया हूँ हे तपो मूर्त है आरादक है योगीश्वर है महासन है अरुन काम ना देख सके युग युग तक आरुग निर्पामिती नमोस्त भगवन नमोस्त भगवन